Hello friends, welcome back to my channel Natural Beauty Supreme. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसी फेस क्रीम जिसमें स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ हैं। चेहरे से रिंकल, एजिंग के निशान, dark spot, dark circle, pigmentation, loose skin और ड्राइनेस को मिटाकर फेस पर ग्लो, शाइन लाएगी और स्किन को सॉफ्ट बनाएगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं इसे बनाना।
क्रीम बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे 8 से 10 बादाम। ये मैंने कच्चे दूध में भिगो दिए हैं 8 से 10 घंटे के लिए। अब हम इन्हें छील लेंगे और मिक्सी जार में इनका बारीक पेस्ट बना लेंगे। और ये मैंने बादाम का फाइन पेस्ट बना लिया है। इसमें मैंने 2 चम्मच रोज़ वाटर डाला है और उसके बाद इसको बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब हम इसे छान कर इसका जो मिल्क है वो अलग कर लेंगे। इस तरीके से इसको हम छन्नी की मदद से इसको छानेंगे और इसका हम मिल्क अलग कर लेंगे इस तरीके से। ये बहुत ही अच्छी क्रीम है, इसके बहुत बेनिफिट हैं। ये फेस से wrinkles, dark spots, under eye dark circle, इन सबको ठीक करती है। इस तरीके से हमने ये अलग कर लिया है। इसको बिल्कुल प्रेस करते हुए इसको इस तरीके से इसको हम अलग कर लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद मैं एक हाफ पीस चुकंदर का ले रही हूँ। इसको मैंने इसका छिलका उतार के धो लिया है और इसको अब हम कद्दूकस करेंगे इस तरीके से। इसे मैंने अब कद्दूकस कर लिया है। अब इसे छन्नी की मदद से इसके रस को हम छान लेंगे। अब इसको हम छन्नी की मदद से इसको हम पूरा छान लेंगे, इसके रस को अलग कर लेंगे। हमें इसका रस चाहिए इस तरीके से बिल्कुल प्रेस करते हुए हम इसको इसके रस को निकाल लेंगे। देखिए, ये हमने इसका रस निकाल लिया है। अब हम सबसे पहले जो हमने बादाम का मिल्क निकाला है उसको लेंगे। उसके मैं 2 चम्मच इस क्रीम के लिए लूँगी।
इस तरीके से। बादाम में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो रिंकल्स, पिगमेंटेशन को ठीक करता है। विटामिन ई, विटामिन डी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो dark spots, under eye dark circle के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो फेस से ड्राइनेस को हटाकर स्किन को ग्लोइंग, शाइनी और सॉफ्ट बनाता है। अब मैं इसके बाद लूँगी बीटरूट का जूस जो हमने निकाला था। इसके भी मैं 2 चम्मच इसमें डालूँगी। इससे एक तो फेस पर पिंकिश ग्लो आएगा और ये बहुत अच्छा होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो पिगमेंटेशन, रिंकल्स, झुर्रियाँ, डार्क स्पॉट्स, पिंपल्स की प्रॉब्लम को ठीक करता है। बीटरूट में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो स्किन पर ग्लो लाता है, साथ ही साथ डार्क स्पॉट्स को भी ठीक करता है। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो फेस से एजिंग के निशान को मिटाता है। बीटरूट आपकी स्किन पर एक अच्छा सा ग्लो लाता है। अंडर आई डार्क सर्कल के लिए भी ये बहुत ही अच्छा होता है। इसमें सिलिका नामक तत्व पाया जाता है जो स्किन को यंग बनाता है। विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है जो फेस को यंग बनाने के साथ साथ स्किन को टाइट भी करता है। सनलाइट से होने वाली जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उसको भी बीटरूट ठीक करता है। बीटरूट में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसकी वजह से एक्ने और पिंपल्स भी ठीक होते हैं, डार्क स्पॉट्स भी ठीक होते हैं, अनइवन स्किन टोन भी बहुत ठीक होता है। इसमें कई विटामिन्स होते हैं जिसकी वजह से मेलानिन की मात्रा को भी वो कम करते हैं। अब इसके बाद हम लेंगे एलोवेरा जेल। मैं यहाँ पे 3 चम्मच एलोवेरा जेल ले रही हूँ। यहाँ लीव्स से नहीं लेना है क्योंकि हमें इसे स्टोर करना है, तो हमें क्रीम बेस बनाना है, तो मैं यहाँ 3 चम्मच एलोवेरा जेल ले रही हूँ। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले एलोवेरा जेल को। एलोवेरा जेल में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करता है। इसमें विटामिन, मिनरल्स, अमीनो एसिड के साथ और भी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं जो आपके फेस पर नेचुरली ग्लो देता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो झुर्रियों को हटाता है। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे इस तरीके से। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम। अगर आपको लगे कि आपका जेल बेस नहीं हो रहा है तो इसमें आप 2 चम्मच एलोवेरा जेल और डाल सकते हैं। ये देखिए कितना फाइन पेस्ट बना है। इस तरीके से बिल्कुल क्रीम बेस होना चाहिए। इस तरीके से हमें इसे लगाना है। अब हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे, अब हम इसमें विटामिन ई के कैप्सूल डालेंगे। आप विटामिन ई के कैप्सूल को मैंने पिन करके इसमें डाल दिया है। विटामिन ई बहुत अच्छा माना जाता है स्किन के लिए। ये स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो स्किन को ड्राई होने से बचाता है। ये क्रीम सभी स्किन टाइप के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने 2 विटामिन ई के कैप्सूल डाले हैं यहाँ पे इस तरीके से। अगर आपकी एक्स्ट्रा ड्राई स्किन है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ग्लिसरीन डाल सकते हैं, आधा चम्मच इस तरीके से। ये देखिए, ये बहुत अच्छी क्रीम बन गई है। इसी तरीके से इसको आप दिन में सुबह जब आप अपने फेस को धोते हैं तब लगाएं और रात को भी सोने से पहले इसे अपने फेस को धोकर और फिर इस क्रीम को लगाइएगा। ये देखिए कितनी सुंदर क्रीम बनी है। ये देखिए कलर कितना सुंदर आया है। इससे आपके फेस पर पिंकिश ग्लो आएगा। ये देखिए इस तरीके से मैं आपको एक बार लगा के बताती हूँ। इसे आप अपनी फिंगर टिप से लीजिए, थोड़ा सा फिंगर्स को ऐसे रब कीजिए इस तरीके से और फिर इसको अपने फेस पर लगाइएगा। आप देखेंगे कि आपके फेस पर कितना ग्लो आएगा इस तरीके से। ये विंटर्स में भी आप इसको यूज़ करते हैं, आप इसको समर में भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी क्रीम है। ये देखिए बिल्कुल स्किन में पता नहीं लग रहा है कि आपने क्रीम यूज़ की है, बिल्कुल स्किन में अच्छे से मिक्स हो गई है। ये देखिए बिल्कुल ड्राइनेस ख़त्म हो जाएगी। आप देखेंगे आपके फेस पर एक अलग ही ग्लो है। ये बहुत अच्छी क्रीम है, इसको आप ज़रूर यूज़ कीजिए। ये देखिए इस तरीके से कर कर आप इसकी 2 मिनट तक मसाज कीजिए।
इसे आप 1 वीक तक स्टोर करके रख सकते हैं इजीली।
इसे किसी साफ कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में रखें और इसको फ्रिज में स्टोर करके रखें। अगर आप विंटर्स में यूज़ कर रहे हैं तो रूम टेम्परेचर पर भी रख सकते हैं, क्योंकि आजकल बहुत ठंड है। और समर में आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखें। ये बहुत अच्छी क्रीम है। अगर आपको मेरी ये रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी। Thank you.